कि अचानक जाना पड़ रहा है क्या था वो दिखाइए मुझे चुपाइए में दिखाइए मुझे क्या है दिखाइए यह क्या है जी यह है अपने भारत देश का सबसे बड़ा रहसे इसका नाम है विजय श्री रत्न जब पूरी दुनिया भातिक सुख पानी की इच्छा में यहां महां भटक रही थी तब एक देश था जिसने विज्ञान और अध्यात्पिंग प्रगती में उचाई हासिल कर ली थी और इस प्रम्भांड की सच्चाई को पहचान लिया था वो है अपना भारत देश 17 शित अबदी में जब अंग्रेज भारत आये थे तब वो एक देश्वी रत्न की खोज में आये थे जब उन्होंने कोहिनूर हीरे को हासिल कर लिया तब उन्हें लगा कि ये वही नायाब हीरा है जिसके उन्हें तलाश थी और वो उसे अपने साथ इंग्लेंड ले गए ज जो विजैश्री के नाम से भी चानी जाती है ये हीरा अपना नाम सिद्ध करता है जिसके पास ये हीरा होगा उसे हमेशा विजैश्री की प्राप्ती होती है चक्रवर्ती राजा विनाश मानने जिनके पास ये हीरा था उन्होंने बिटिशों के निरंकुष शासन का कड़ा बिरोत किया, अपनी आखरी सांस तक वो इस हीरे की रक्षा करते रहे, और आखर में इसे अपने पुत्र के हाथों सौंप दिया, ततफशात परंपरा के अनुसार इस विजशी हीरे की माने राज घराने में पीड़ी दर पीड़ी रक्षा होने लगी, उसके बाद मानने घरा के आखरी राजा, चंद्रादित्ति मानने पर इस हीरे के लिए जनलेवा हमला हुआ, वो घैल हो गया, प्रांच छोड़ने से पहले उन्होंने ये हीरा मुझे दिया, और बिनती की कि मैं ये हीरा भारत सरकार के तिजुरी तक पहुचा दूँ, और उनकी इच्छा पून कर के लिए मुझे इससे सही जगह पहुचाना होगा, तभी मैं अपनी कर्तब इससे मुक्त हो पाऊंगा, इसलिए हम ये घर छोड़ कर जा रहे हैं, बच्चों को तैयार करो, जल्दी जलो, जल्दी जलो, प्रिया, क्या मा, प्रिया, जल्दी से तैयार हो जर हमें जाना है, अशोग, अशोग, क्या मा? My best friend, Vijjay द्रौपदी की रक्षा करने के लिए, श्री कृष्ण को भी पांच मिनिट की देरी हो सकती है, लेकिन ये लड़की हुकुम करे, तो एक पल की भी देरी नहीं करेगा, ये बदमाश, ये बदमाश, अहां विजय, विजय, तुम्हारी दोस्ते है न, प्रिया, वो गाउ चड़के जा रही है, चलो अरे साहब, अब क्यों जा रहे है साहब, मत चाहिए, देखे, ऐसा मत कीजिए, हमारा क्या हो का आपके बिदा, देखे, अरे, सुनिये न, प्रिया, विजय, पाई, टांड़, टांड़, अब की बार हो रहे है, इलेक्शन में, कौन बनेगा राज्जका नया मुख्यमंत्री, पूरे राज्य में इसी की चर्चा हो रए है, हमारे मानिय मुख्यमंत्री श्री राम तिलक ने पार्टी पर मुख के सामने, ग्री मंत्री श्री राज शेखर का नाम मुख्यमंत्री के तौर पर आगे किया है। ये किंग वोट के लिए पीयर देगा, पिरियानी देगा, उसे साब इंकार कर देना, वो बहुत बड़ा फ्रॉड है। अब हम सबको देखना ही है कि इस बार मुख्यमंत्री कौन से रंका होगा, वो भगवा होगा, नीला होगा या हरा होगा। सिमा हॉस्पिटल में अब आयर्वेट के जरिये सर्जरी की जाएगी। हार्ट इजी सर्जरी के बिना ठीक होगी। इस बार का सिनेमा फैर कौन जीतेगा, स्माइलिंग प्रिंसेस डीपी का कामत, या भीर होट होट अनुष्का पांडे, इस बार की चच्चा आप सुन सकते हैं हमारे एफपर। राज्यपाल होने के नाते, मैं इस राज्य को दो हिस्सों में बटने की अनुमते बिल्कुल नहीं देने वाला हूँ। ये है, ये है असली ब्रेकिंग न्यूस। कमीशन खत्म होने के डल से सारे ब्रूकर्स नाव मैरेश के खिलाब आंदो नंगर ने रास्ते पर उतर आए। इस बार भी BPL मैचेज में येलो टीम के विरूत रेट टीम की हार हुई। टेस्टी मैचेज की बिकरी के लिए टेर लिडर टीम को बैट और बॉल दिये गया है। इस टीम के ओनर आर के इस बास पर उनका रियक्शन क्या होता है, यही देखना है। अब मैं क्या करूँ नेपूलियन, मेरी टीम फिर से हार गई। क्यूंकि उस सूरिया भाई और उसकी गैंग मैच फिक्सिंग की थी। मैं फिर से मजाग बन चुका हूँ। तुम इतने अमीर हो कि हर दिन एक नई मर्सिटीज से गुम सकते हो। एक मैच हारने से तुम्हारा क्या भिगड़ेगा। तुम्हारा फ्लाइट के बिजनेस तो अच्छा चल रहा है। यह मैच हारने के वज़े से मुझे अपने प्लेंस बेचने पड़ेंगे। और सारी एयर होस्टेस को घर भेजना पड़ेगा। तुम्हारे बेटिंग के पैसा ही नहीं बलकि मैच में टॉस के लिए इस्टिमाल के हुआ सिक्का भी वापस इला दूँगा। मेरी गारंटी है। अर्यू शॉर। मेरी गारंटी के शॉरटी से ज़्यादा उसके एक्शन के क्लारेटी ज़्यादा है। भले ही उन्होंने मैच फिक्स की होगी लेकिन फिर भी वो हार जाएंगे। क्योंकि जब वो काम पे लग जाता है तब वो किसी के बाप की भी नहीं सुनता है। मैच अभी खत्म भी नहीं हुई और तुम्हारे लड़के ने मैन आफ दे मैच डिकलेर भी कर दिया। कौन है वो ? साबने रावन हो तो वो राम बन जाता है। मा भारत का खुरुज्षेत्र हो तो वो लोगों की मदद करने के लिए करण बन जाता है वो अर्चुन है जो हर काम को अंजाम तक पहुचाता है। वो ऐसा है जो हर सिच्वेशन में अपना रूप बदलता है जिसे दुनिया कहती है अपाश पत्लून गिली कर देते हैं मेरा नाम सुनकर सारे चोर्स हड़ी पसली तोड़ने में मैंने किया हाई लेवल कोर्स आइम फ्राम स्पेशल पुलिस फोर्स एई तु अकेला आया है काट के रख देंगे तुझे समझा जिंगुर तेरी हॉइट कितनी बोलता हो कितना है अबे काटने का इतना ही शौक है तो घर जाके मुली काट गाजर काट टमाटर काट अरे लंगर में खाना बाटो तो बड़े बुजूर्ग आशिरवाद देंगे काट अबे तु इंट्रोडक्शन के लिए टाइम नहीं है क्यों न सीधा गेम शुरू करें कैसा गेम चोर पुलिस अबे ज्यादा भॉक मत बोल कितना कमिशन लेगा अब आया ना सीधा पॉइंट पे फिफ्टी फिफ्टी ए साले विजय चोहार तेरे मुझ में नोटों की गड़ी नहीं बलकि मैं कुत्ते की हड़ी डालूंगा अब ही हम तेरा बेंड बजाएंगे या चीटर चमेली गोवा बॉर्डर पे ड्रग्स बेचने वाले दलाल बस बस मैं तुम्हें अच्छा ओफर दे रहा हूं जाना तू जो देगा वो चुपचाप लेने के लिए मैं तेरे घर का जमाई नहीं हो समझा पुलेस हो आप उनको सारा पैसा चेहिए अरे यार यह भी कोई बात हुई क्या हम पर कुछ तो रहन कर हम इतनी मैनत से यह पैस वाट लगा दी चेह वांजे इस मोखी ने सारा गेम बिगाड़ दिया एटले के बार-बार मेरे मूँ में आकर गरबा कर रही है आब अब अबुचक नक्की पतली गली से भाग लेते हो यह तो नकली पुलिस वाला है एक बार देख हमें हम कितने सारे हैं अब कैसे बचेग इसके सीने में पॉलाग तुम्हें घुमा घुमा के मारेगा यह शेर क्यों लोग मारेगा तुझे मार देंगे चल निकले हैं अब कर दो कर दो कर दो कर दो कि की कि उड़त बत बता हमें गकर दो कर दो कर दो कर दो कर दो या हमें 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 अई को… प्यखबाई मालो इसलां, पोलो इसलां, मालो इसलां मालो इसलां मालो करता है मैं बिटे來說 ee बिटे जुय मालो。 झालो रुर रिकनता कि ऊएैनना कपान रिकनता हुआ ीण स्क्वाजन एह ah एह ब neurological एह एह एब एप एप पि एुभ पिचर एपिव भी झाल articles मामा छुचा, वो तेरी, मैं मामा तु भांजा सब मजामा, मामा, यह माला पुनका नहीं है, ओके भांजे, लेट्स गो टू आरके, यह अपने जैसा कोई बबू चकी होगा, जो इतना सारा पैसा लाकर भी खाली हाँ जाएगा, वेलकम ब्रदर, जब मैं मुसीबत में था, तब किसी ने भी मेरी मदद नहीं की, लेकिन तुम लोग तु मेरे लिए फरिष्टे निकले, म यह अपने को ना कर दे तो, चल पैसा उटा ले, ओ, कमान, टेक इज़ी, टेक इज़ी, और यह इतने पैसे में तो मैं पूरे सहर को फापडा जले भी खिला हूंगा, ठैक्यू मेरी बच अंकल, इन गोरी लड़कियों के सामने मुझे अंकल मत बुलाओ, आरके कहकर बुला मामा, वो क्या रहा है? अरे भांजे, तू यह क्या कर रहा है? आज तो संडे आप काम क्यों कर रहे हैं, चलो बार चलते हैं, अरे भांजे, देखो नहीं, यह डायरेक्टर पागल होगे, मेरे को छोड़ी नहीं रहे, यह काला काओ, आए जे, सिरोईन के पीछे दू मिलाता गुमता है, इसे किसी और की फिकरी नहीं है, अचे यह बताओ कि तुमारी हिरोईन कहा है, अरे वो तो मेक अप करने में बिजी होगी, जो भी सीन के लिया बुलो, आदे घंटे बाद आती है, घंटी वागी गई, अरे यह, मामा, यह क्या हुआ भांजे, अभी ऐसा चक्कर चलाता हूँ कि तेरा डायरेक्टर और उसकी हिरोईन लाइन पे आ जाएंगे, मामा, शंकर, सीवी आई, शंकर अधले जाद झाले जाएंगे, जु कर अधिन थाद ए्वी플 देन वादने भा बाधोंटे, बह्या है, जबाईने भाएंगे, नपिन लाईन छिखे वागी डպए, जु कि अकर यह बच्चा लोग, आउट, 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 पहले में किसी भी लड़की को देखकर बगवान को दोश देता था, लेकिन तुझे देखकर लगता है कि वो अपन पर मेरवान हो गया है, टाइम बहुत अच्छा चल रहा है, क्यों नो दोनों जाकर व बन जाएगी, चलना, अरे यार, ऐसा क्या है इस घड़ी में जो तुम बार-बार देख रही हो, देखनी है तो मेरी शकल देख ले ना, वसे बुरी नहीं है, वेरी इस माई हिरोईन, ओ, तुम्हारा भोला-भाला मोखडा देखकर पहले मुझे लगा कि तुम कोई आम लड चल मेरे वाफिस, चल, don't worry, मैंने तुमारा हाथ इसले नहीं पकड़ा कि तुम से शादी करूँगा, और अगर मैंने शादी करने की सोच ली, तो ये विजय तुमारा हाथ जिन्दी की भर नहीं छोड़ेगा चलो, चलो, अपने खाल चलो, हालो सर, आपने मुझे समझ क्या रखा है, आपने कहा चल तो मैं क्या आपके साथ चलने लगूँगी, थोड़ी देर के लिए मैंने अपना मूँ क्या बंद कर लिया, इसका मतलब ये नहीं आप मेरे साथ जबरदस्ती करेंगे, चलो मान भी कि मैंने आपके साथ कॉफी पी, कॉफी पीते पीते हमारी केमिस्ट्री भी जम गई, फिर डे और नाइट, मैसेज पे, कॉल पे, I love you, I love you कहकर एक दूसरे को प्रपोस करेंगे, फिर जब बात शादी तक पहुँचेगी, कोई पंडित आकर कहेगा, तुमारी कुंडली नह सर, आपको अभी भी ऐसा लगता है कि हमारी केमिस्ट्री बन सकती है, तो रेडियो मिर्ची कॉल करना, अगर आपके पास नंबर नहीं है, तो किसी भी रिक्षेवाले से पूछ लेना, परस्नली मिलना है तो राखी के दिन मिलना, ठीक है ना सर, अब तो कॉफी पीनी ही नमस्ते मुंबाई, मैं हूँ आपकी प्यारी आरजे प्रिया और आज के हमारे शो में हम सुनने वाले से तो क्रिकेट खेलते खेलते एक्जाम में फेल मत हो जाना, स्पोर्ट्स कोटा हर बार काम नहीं आता, वेरी गुड, वेरी गुड, मुझे तो हाँ, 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 दे रहा हूँ, मिलेगा, मिलेगा, सबको मिलेगा, नहीं, आराम से, आराम से, बहुत है क्रिकेट बेटिंग के सारा पैसा जेब में रखकर यहां चॉकलेट बाटने आयो, हाँ पता नहीं, लोग वोट देने के लिए अपने उंगली पर दाग कैसे लगा लेते हैं, मुझे तो साफ सुथरे हाथ पसंद है राजा, गुरुजी का फोन है, गुरुजी का फोन है, हाँ, हलो, राजा, अब ही तुमारी कुंडली में आप खात के लक्षन दिखाई दे रहे, फोर विलर में घुमने के बारे में सोचना भी मत, वरना तुमारी मिर्ति वटल है, साउधान, हे रियास, सुर्या, मैं फोर अब क्रिकेट बेटिंग के साथ जोड़ा जा रहा है, इसके बारे में आपका क्या कहना है, अभी-अभी आपने देखा होगा कि किस तरह उस छोटे से बच्चे ने मुझे क्लीन बोल्ड कर दिया, अब जिसे क्रिकेट निया तो उसे बेटिंग कैसे आईगी, से आप तीमा आधे खंडे का वक्त दो, तुम्हें सारे जवाब मिल जाएंगे, मेरी गाड़ी आगए ही मुझे जाना हो, नमस्ते, बस, बस बाख, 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 बाज, बाख, बाख, माख, बाज आम तोर पर मंत्री पात साल में सिर्फ एक बार ही दिखाई देते हैं, इलेक्शन के वगई, लेकिन हमारे ग्रह मंत्री श्रीमान राजा सच में जानता के लिए जीते हैं, अब हम किंग को फॉलो कर रहे हैं, आप हमें फॉलो कीजिए, यह है हमारा स्पेशल प्रोग्राम, किंग की बाइक सवारी, नमस्ते मुंबाई, एक्साम्स खत्म हो चुकी है और आपको मौका मिर रहा है अपना टालेंट दिखाने का, आपको बस इस स्टेज पर आकर बॉलीवोट का अपना फेवरिट डायलोग बोलना है, और आपको जच करने के लिए हमारे साथ है रेडि चालनी तो मेरी है, अपने हिस्से के जिन्दगी तो हम जी चुके चुन्नी बाबू, कभी-कभी जीतने के लिए हारना पड़ता है, और हार कर जीतने वाले को बाजिगर कहते हैं, कभी-कभी जीतने के लिए, दिल मेरे तू है, मेरे इस दिल में तू ही है, हारा दिन, सारी, कट-कट-कट-कट-कट को हर दिन आइम वेटीं अडे क्या यहाँ पर कुई भी ऐसा टालन्ट प्रेजन्न नहीं है जो अपने डायलोग से अनुष्का को इंप्रेस कर सके प्रेजन्ट मान नमस्ते मुममाय यह यहाँ क्या कर रहा है वैसे आप कौन हैसा आप इस कॉलेज के स्टूडेंट नहीं लग रहे हैं सीनियर हो मैडाम सीनियर फस्ट बेंच पर बैट कर जम कर पढ़ाई करने वाला फस्ट रैंक लाने वाला स्टूडेंट नहीं हूँ मैं लास्ट बेंच पर बैठता हूँ, क्लास बंक करता हूँ और प्रोफेसर पर चॉक बारता हूँ कॉलेज के हर फंच्चन में शारुक सलमा नमिताब की मिमिक्री करके हर किसी के दिल में अपनी जगे बनाता हूँ अले ही एक्जाम में कॉपी करता हूँ, फिर भी भेलोता हूँ, पर कॉलेज का हर इलेक्शन जीतने का रेकॉर्ड बना चुका हूँ, क्यूंकि लीडर्शिप ही मेरा आजेंडा है मैडम, मुझे कॉलेज का कोई लेक्शुरर नहीं जानता, लेकिन कॉलेज का हर मुझे पहचानता है, भाई, ब्रदर, यार, दोस्तों का सीनियर हूँ मैडम, सर, मैंने सिर्फ आपसे आपका नाम पूछा, लेकिन आप तो शुरू ही हो गये, लेकिन अगर आपको स्पेशल स्टार बनना है, तो स्टेज पर आकर फिल्म डालोग बोलकर अनुष का माम को ब्रदर, यह डाय-ळो, और यह रालोग है, बहुत हो गया, अब आपको अनुष करोंगा, लेकिन इस हिरोएन को नहीं ही, वह सिरोएन को, क्या कहते है ओधाया आप हेरोईन है, वह हिरोईन है, और उसे इम्परेस करने के लिए डंस करमें जा रहे हैं झाल agreement fet अईस्ट没रा중 काई जपने मैम माँ sí माम से जए टूए बर अवैसनुट उडूबुरोक मत रड़र है किया मैंना को रस टेमानी याव झालおお कि हम पावकि centrale locality कि हम्यों के फिर वेलो यह पीर दीर और 750100 सर आप मेरी प्रोपर्टी में क्या कर रहे हैं मेरी बॉलिंग शुरू भी नहीं हुई या आग या नो बॉल कहने के लिए इसे पता नहीं है कि ये अभी आउट होने वाला है मैंने आपको पहचाना नहीं मेरा नाम है डॉक्टर अशोक सिम्हा आप यहां क्या कर रहे हैं ओ डॉक्टर अशोक सिम्हा ग्रेट कार्डियक सोजन आपका नाम सुनते ही बंद पड़ा हुआ दिल भी धड़कने लगता है इतने ग्रेट हैं आप मैंने आपको टीवी पर देखा था बाइदवे मैं एक साधरन जनसेवक हूँ लेकिन मंदिर बना तो भिमारियां होंगी ही नहीं अब आप ही पताईए इस जगह हॉस्पिटल बनना चाहिए या फिर मंदिर बनना चाहिए सर ये जगह मेरे नाम पर है एस पर रूल कोई और यहां आख नहीं दिखा सकता इन्हें यहां से जाने के लिए कहिए मैं लीगल एक्षन के लिए तयार हूँ आयो सर आयो कंप्लेन लिखवाते हैं आयो सर अरे अरे आप तो कंप्लेन लिखवाने बैट के इसकी क्या ज़रूरत है मीडिया को पता चलेगा तो प्रॉबलम हो जाएगी प्राइम टाइम के लिए उन्हें अच्छा खासा मसारा मिल जाएगा वो मेरा जीना हराम कर देंगे प्लीज सर सर आप ही इने समझाईए ना कंप्लेन करने की क्या ज़रूरत है हम आपस में बाचियत करके मामना सुझा सकते हैं सर मुझे क्या लिखना होगा सर अब इतना बड़ा वी आईपी डाक्爹 इतना सारा पेसेंट आपका इंतजार कर रहा होगा जो लिखना हम लिख देंगे ना आप बस साइन कर दीजिये आपने क्या कर दिया सर आपको पता भी है आपने साइन करके क्या किया है क्या मतलब तुम जानते नहीं कि अगले 60 सेकंड में तुम मरने वाले हो तेरी इतनी हिम्मत कि तुम मुझे रूल समझाएगा तुम्हारी समाधी के ऊपर ही मंदिर बनवाता हूँ देख ले ए रियास चल दे लिख लिख कि मैं डिप्रेशन की वज़ा से सुइसाइड कर रहा हूँ मैंने सिंदगी भर लोगों को फसाया है मैं इस पाप का प्लैस्चित करने के लिए कि जमीर को दान कर रहा हूँ तेरी इतनी हिम्मत कि तु मेरे खिलाफ कंप्लेन लिखेगा मैं इस रौची का क्रह मंत्री हूँ किंग किंग हूँ मैं भया भया एक इंफोर्मिशन मिली है हमारा बेटिंग का जो पैसा लुट गया है उसकी वज़ा वही है वो रॉयल कुमार उस बेवडे रॉयल कुमार के पर निकल आये है कि वो आप एरे खिलाफ मैच खिलेगा गुरु भाई डॉक्टर साब उठिये उठिये आपको तो खासी आने लग गई है चलिए उठिये उठिये सर घर में आपके बीवी बच्चे आपका इंतजार कर रहे होंगे अब तो आप इस धर्ती पर मंदिर बनवाने वाले हैं जाए जाकर मिठाईयां बाठिये रुद्रपा डॉक्टर को एक चमच ग्लुकोज पिला देना और इन्हें स्वरक्षित घर छोड़ देना कफ सिरभ भी ले लेना आप खुश किसमत है कि आपको जिन्दा छोड़ दे हैं राजा खुरी जी का फोन है बॉइज एक ब्रेकिंग न्यूज है कुछी दिनों में ये पूरा स्टेट मेरे हाथों में होगा राजशेखर यानि कि किंग बनेगा स्टेट का नेक्स सीम जल्दी गाड़ी निकलो नमस्ते मुंबाई मैं हूँ आपकी प्यारी आरजे प्रिया कहीं पर भी अन्याय होते हुए देखे तो हम हमेशा रामराज की बाते करते हैं लेकिन ऐसे कितने हैं जो राम के रामायन को जानते हैं तो हम आपको रामायन सिखाएंगे वो भी मुंबाई की कॉमन लैंग्विज हिंदी में हिंदी पाच्छाला में आपका स्वागत है रामायन किस ने लिखा पताँ मैं किन गीव थे हिंट कुमभकर ना नेइव बाल मिकी अब रामायन सीखो हिंदी के जरिए या यू कहू र रेडियो मिर्ची 98.3 FM मैंने लर्न इंगलिज देखा था लेकिन यह लर्न हिंदी पहली बार देख रहा हूं वो भी रामायन की चलिए मुझे वनवास भेज कर मेरी प्रिया खुद रामायन सिखा रही है तो क्या तुम भी रामायन सिखने जाओगे रेडियो मिर्ची की आरजे प्रिया ने फॉरेन उसको हिंदी में रामायन सिखाने का बेड़ा उठाया था इस बात से श्री रामदल वाले बहुत नाराज है उनका कहना है कि बाहर के लोगों को रामायन सिखा कर वो रामायन का अपमान कर रही है आईए सुनते हैं श्री राम मुझे भी एक सवाल पूछना है आपका नाम क्या है सर? इंट्रोडक्शन के लिए टाइम नहीं है सीधे सवाल पूछूँगा तो नहीं चलेगा पूछे सर श्री राम जी के पिता जी का नाम क्या था बोलो दाशराता महराजा अगला सवाल है हिंदी के प्राचीन प्रख्यात कवियों के नाम बताओ तो अब देखे हैं कि ये लोग इस सवाल का जबाब दे पाते हैं कि नहीं इतनी पढ़ाई करके इतना भी घ्यान नहीं है अब देखो हमारे लोग कैसे जटपट जवाब देंगे अच्छा भाई साब आगया हो जवाब दो वो जावे दक्तर गुलजार साब और वो तीसरा क्या नाम है उनका अधित चोपड़ा लगता है मेरा दोस को ज्यादा ही फिल्में देखता है इसलिए कनफ्यूज हो गया अब रैपिड राउंड अल बॉइज रेडी हो ना और बड़े भाईया आप मुझे कौन बताएगा कि रावन की नगरी का नाम क्या था रावन की बहन का नाम शुर्पनखा रामायन किस ने लिखी वालमे की रावन के दो भाई थे एक राम भक्ता और दुसरा बहुत शक्तिशाली उनके नाम बताओ विबेशन और कुम कारण अब रामायन पर आखरी सवाल महराज दश्रत की पहली पत्नी उसके बड़े बेटे की पत्नी मिथिला नगरी के राजा जनक की बेटी जिसका रावन ने अपरहन किया और लंका ले गया उसका नाम बताओ बड़े भाया कैसी रही मुझे भी बता दे ना मैं भी मीडिया को इंप्रेस करना चाहता हूँ वो है राम की पत्नी दुरोपदी और पांचाली लगता है श्री राम दल के लीडर रमायन और माभारत में कन्फ्यूज हो गए है और ये अपने आपको श्री राम दल के लीडर कहते है अरे तुम क्या मेरे साथ रामायन पर कौन बनेगा क्रोड़पती खेल रहो और रमायन के अलाबा मेरे पास और कोई काम नहीं है क्या मैं जा रहा हूँ अरे और दो-चार सवाल पूछने है जल रहे अरे तुम क्या है रुको अरे रुचाओ सर प्रीज सर रुके सर एक सवाल पूछना है सर सर रुके थांक यू सो मच थांक्स वो भी इंग्लिश में उन लोगों को फिर से बुलाऊं क्या अगर तुम भी रक्षा करोगे तो कहीं से कोई भी आए मुझे कोई चंता नहीं थांक्स यह चीर लीडर्स ही है जिनके साथ मुझे थोड़ा सुकून मिलता है लेकिन मैं बरबाद हो जुका हूँ मेरे पास आटो रिक्षा के लिए भी पैसे नहीं आरके साथ आप तो ऐसे रो रहे हैं जैसे किसी छोटे बच्चे के मुझे उसकी दूद की बोतल छीन ली हो ऐसा क्या हो गया बीपील के वक्त इस सूरिया भाई ने बेटिंग में बाहुबली के कलेक्शन से भी ज्यादा पैसा जमा कर लिया उसने फाइनल मैच फिक्स कर ली और मैं हार गया बदला लेने की चाह में विजय बेटिंग का सारा पैसा उनसे छीन कर ले आया उसी वज़े से सूरिया भाई और किंग मेरी जान के दुश्मन बन गए है पर इसमें डरने की क्या बात है आप उससे कॉंप्रोमाइज कर लो बात बन जाएगी कॉंप्रोमाइज करने के लिए मैं किंग के रॉयल दर्बार में गया था सर आपके भाई ने बेटिंग के वक्त चीटिंग की थी इसलिए मुझे जबरदस्ती पैसा निकालना पड़ा अब पिछली बात हैं भूल जाहिए हम दोनों बिजनसमेन हैं कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए तो मेरी तरफ से एक स्मॉल ओफर कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए तुम अपना बिजनस क्यों नहीं छोड़ देते कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्या कहते हो चैर बेवडे कुमार ध्यान से सुन तिरी तारू का फ्लाइट का होटल का सारे बिजनस खाजाओंगा फुटपात पर रहने के लायक नहीं छोड़ूँगा तुझे, गुरु भाई रियास से कहो कि इसके नामकारेस्ट वारे निकले जल निकले यहां से अब तुम ही मेरी मदद कर सकते हो, हरी भाई देखें, मिस्टर रोहल कुमार मुझे आपकी मदद करने में सच में बहुत खुशी होगी लेकिन हमें अगर किंग के खिलाफ कोई निउस ब्रोड़कास्ट करनी है तो उसके लिए सॉलिड, सॉलिड एविडेंस के जरुत पड़ेगी एविडेंस मिल जाएगा, सर ये कौन है? ये वही लड़का है मैंने बताया था ना जाएए अपने निउस रिडर्स को मेक अप और माइक्रोफोन के साथ रेडी होने के लिए कहिए सर कल रात को लोग सास बहू के बजाए आपकी निउस देखेंगे आपकी टी आर पी ज़रूर बड़ेगी ये आखिर कह क्या रहा है मैं गेम खेलने जा रहा हूँ क्या हाल है सुर्या भाई गेम शुरू रहा है हेड्स या टेल्स साले, कौन है भे तू? इंट्रोडक्शन के लिए टाइम नहीं ओ नहीं रेदू इस फिल्ड में नया लग रहा है कहां से आया रेदू? कहां से आया हूँ? करोडो भाई भैनों के परिवार में बड़ा हुआ ऐसा खुश नसीब हिंदूस्तानी हूँ मार्केट में अप उनका भाई बड़ा है सारी टीमस अप उनसे जुड़ना चाहती और तू कहते तू आप उनको नहीं जानता? विजय, गल्ली चेंपियन गल्ली में खेलते खेलते ही आतका पहुचा हूँ स्टार फ्लेयर तू यहां क्या करने आया है? तू मुझे कितने पैसे देगा भाई? उतना ही खेलूंगा भाई, यह देखो क्या करा है? भाई, मैं इदर तुम्हारा लंबा चोड़ा डायलोग और आगे होने वाला एक्सेन सूट करने आया हो लेकिन बगड लिया इस काले सांड ने सोरी भाई, यह वही है जिसने पुलिस वाला बनके अपना पैसे लूट लिया था अबसाले अ, जै हुए में, खर सोरी लिये अ, ब हम है पुलिकों करें लोग live घने में वाल जाए वह लोग पाम लोग उट किदर गया स्वाला कमीना कहीं का कि अर्फर कर LIKE कमीन से तक बायर क्वार लुट कि अरे तकरी वेख देए की कि अर्ट्ट्रक। क्वाइपक्ति कि अ Ö relationships कि अरोल व्यूफजोफ़ कि अरॉर प्यूवट क्या पस्राख किया बांजे हमें पाइसा मली गया चलो चलते हैं अरे रुको मामा अगर तु पहले कॉपरेट करता तो तुझे बैंडिट की जगा मेक अप लगाते सूरिया भाई यह इंजेक्शन लगने के बाद हर कोई मिठुमिया बन जाता है रेडी मामा फियल्ड किलियर बांजे फोकस रोलिंग एक्शन! जैशक्ती पार्टी के फंड में जाता है ये बात सूरिया भाई ने कबूल कर ली है ये वीडियो पुरे देश में वाइरल हो चुका है क्या सच में जैशक्ती पार्टी के फंड में आने वाला पैसा करप्शन का पैसा है पार्डी का साथ देने वालों का अब पार्डी से भरोसा उठ चुका है इस नेकिट की क्या सच में जरुवत थी? और वहां का सारा पैसा अखिर खया का? ये मेरा सवाल नहीं है, ये सवाल पूरा देश पूशा है किंको भोड देने वाली जरुता इस सवाल का जवाब चाहती है राजा, कोई कमीना है जो सूर्या को फंसा रहा है जानता हूँ, मैं आभी द्राज़ तुम्हें मुझे गाली दी, सीम को सॉरी सर, मैंने आपको नहीं कहा मैं हेडलाइन क्या लिखूँ, कोई कमीना यह दिखा तो हम पहले सही परेशान है, उपर से ये बुड़्धा दिमाग चाट रहा है सॉरी सर, आपको नहीं सर, मेरे सामने कोई बैठा है उसको हलो, हलो, राजा, हलो, राजा, हलो, हलो, अब ये मोबाइल नेटवर्ग भी साथ नहीं दे रहा सर, आप ही ने तो उनका टूजी सैंक्शन करवाया था जादा मत बोल, अरे, पहले टीवी बंद कर सर, सुरे भाई पे लगया आरोपों के बारे में आप क्या कहेंगे ये शक्ती पार्टी का आदे से ज्यादा पैसा क्रिकेट बेटिंग के जरीए आता है, क्या ये बात सच है क्या ये बात आपको पहले से पता थी सर सारे के सारे सबुत कही न कहीं आपके तरफ ही इशारा कर रहे हैं अगर विरोधी पार्टी इस्तिफा मांगे तो क्या आप देंगे हो गया सारे सवाल पूछ लिए आप लोगों ने पूछे पूछे और सवाल पूछे एलेक्शन के पहले ही मेरे मीडिया दोस्तों को एक्जिट पूल एनालिसेस करने के लिए माल मसाला मिल चुका है क्यों गुरू भाई हाँ तो मेरे मीडिया दोस्तों आप सबने मुझसे इतने सवाल पूछे अब मैं आपसे एक आसान सवाल पूछता हूँ कि क्या आप लोगों को पता है कि मैं पिछले हफ़ते कहां गया था और क्या कर रहा था? सर, हमें बस इतना पता है आप विदेश गये थे, लेकिन उसकी वजह नहीं पता. वेरी गुड विकास, पिछले हफ़ते मैं स्विद्जर लैंड गया था, वैसे मैं वहां चले शारुक की शूटिंग देखने के लिए नहीं गया था, बलकि अपनी पार्टी का भविश्य देखने के लिए गया था, पार्टी फंड का मिस्यूज हो रहा है या नहीं, ये ग्रेहम मंत्री होने के नाते, I declare the arrest of Syria, मैं अपने भाई को बचाने के लिए उन लोगों का विश्वास नहीं तोर सकता जिन्होंने मुझे उनका नेता बनाया, ये बात पूरी तरह सच है कि सूरिया मेरा सगा भाई है, लेकिन इस देश का हर एक नागरिक मेरे परिवार का ह हिस्सा है, मेरे ख्याल से मैंने सारे सवालों के जवाब दे दिया है, थैंक यू, कौन है वो, जिसने मुझे मेरे भाई को arrest करने पर मजबूर किया, इस प्रॉब्लम को solve करना ही होगा, गुरु भाई, ये मीडिया वाले सूरिया तक पहुँचे उससे पहले, लियास से कहो, सूरिया को खत्म कर दे, हाँ, किंग ने सारे सवालों के जवाब दे दिये है, और उन्होंने अपने भाई के लिए दुख जताया है, इस पर किंग ने कहा कि कोई गरीब स्टुडेंट हो या पावरफुल पॉलिटीशन, कानून सब के लिए एक है, और जैसा कि आप किंग क कर से सलामत ही नहीं, और मजबुत हो चुकी है, राजा, वो सूरिया को मारना ज़रूरी है, क्या, कोई और रास्ता नहीं है, प्लीज, एक बार फिर से सोच लो, देखो, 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 यहां देखो, अगर ऐसे ही सोचने लगा ना, तो सीम बनने के पहले ही बुड़ा हो अगर मर जाओंगा, सीम, सीम बनना है, केंग बनना है मुझे, मुझे बंद रखोर जोका है, वोकर, विजय, आखिर तुम मुझे इतनी जल्दबाजी में लंडन क्यों भेज रहे हो, बॉस, अगर आप प्लेन में लंडन नहीं गए, तो केंग आपको बिना ऐरो प्लेन के जेल में डाल देगा, मैं जेल नहीं जाना चाहता, मैं लंडन चला जाता हूँ, लंडन जाकर गोरी लड़कियों के बीच में बीजी होकर मुझे मत भूल जाना, लव यू बॉस, आइ लव यू टू, विजय, मुझे ये फोन अच्छा लग रहे है, तुम्ही कौन सा शादी के सिजन में तुम्हें मंडप में होना चाहिए था, तुम यहां क्या कर रहे हो, मेरे ब्रोकर दोस्त, कैसा चल रहे हैं सब, भाई, एक मैटर बताना था, विजय, जरा यहां आना, आया प्रिया, प्रिया मुझे बुला रही है, मैं तुम्हें बाद में कॉल करता मैं जल्दी पैसे वापस करतूंगा, एक सीरिस प्रॉबलम हो गई है, हमारा नाटक है ना, उसमें राम का पार्ट करने वाला फॉरे न, वो फोन ही नहीं उठा रहा, पतानी अब हमारा नाटक कैसे होगा, चिंता मत करो प्रिया, अपने टीम से कह दो, राम आ रहे हैं, या भानजय, तुम्हारी गर्ल फ्रेंट का पूरा नाम है प्रिया प्रताप सिम्हा, देख गाउं भी सेम छे, वोट तेश रखीन न्यूज, तो तुम्हें पता चली गया, मुझे पहचानने में तुम्ने अधी देर क्या लगा दी, तुम्हें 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 ने प तुम सच्चे पुलिस वाली की बेटियों ये साबित कर दिया मुझे पहचानने के बाद तुम मुझसे इस तरह फोन पर ही बाते करना चाहते हो तुम बस हुकम करो प्रिया एक पल की भी देरी नहीं करेगा ये बदमाश मैं जब भी लोगों को अपने आप से बाते करते देखता मैं सोचता वो पागल है लेकिन आज समझ में आया कि वो प्यार में पागल थे उनकी जिन्दगी में भी तुम्हारी तरह कोई होगी क्या ब्रेक अप थाई गयू हम और हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हुआ होगा कि जिस दिन प्रपोज किया उसी दिन ब्रेक अप हो गया पता नहीं क्यूं लेकिन उसने कुंडले ना मिलने का बाहना दिया तू चिंता मत कर मैं सब ठीक कर दूंगा हौँ हम नंबर वन जो अच्छी के पास जाएंगे कोस्ट्यूम चेंज आप यह जानना चाहते हैं कि लड़का और लड़की दोनों के कुंडली मिलती है कि नहीं नहीं हम राशनकार पर केरोसीन और चावल पूछने आये हैं जल्दी बताइए ना इसका कुछ नहीं हो सकता आपके और लड़की के दस गुण भी नहीं मिलना है एक दम मनूस कुंडली है मेरे पास इस पर राम बाण इलाज है यह लड़का इस लड़की से बहुत त्यार क इस तरह आपकी शादी हो जाएगी बादम और अंगूर अवे अगूर अवे स्लो मोशन के अलाज गाड़ी फिर्स गेर में नहीं फिफ्ट गेर में डाल मामा इसको कुछ बोलो ना अभी अब यह एक लड़का मुझसे मिलकर गया पता है मैंने उसे क्या उपाई दिया इस चेक और ग्रेट गुरुजी छे देख वो रहे गुरुजी भांजे ग्रेट गुरुजी वह इस मंदिर में साल में एक ही बार आते हैं अगर वह बोलेंगे तो जरूर होगा नहीं बोलेंगे तो कभी नहीं होगा आवी जावे नमस्ते गुरुजी यह मेरा भांजा फाइनली साधी करने के लिए तैयार हो गया आओ और यह रही लड़की की जन कुंडली क्रिपा करके जरा देख डालो यह इससे मिलती है या नहीं बेलकुल नहीं इन तोनों की कुंड़ी नहीं मिल रही छोड़ दो इसे लड़की के साथ तुम छोड़ दो मैं यह सब सुनने नहीं आए था जाव आपने दिमाग का हिलाज कर आओ उस्से में है वो माफ करी दो प्लीज उसकी गलती के लिए मैं आपसे माफी मांगता हू ग मखा aç शत्रा सिंग राशी साथ ग्रहान के दिन पैदा वही लड़की से तुम्हें विवाह करना होगा तुम मुख्यमंत्री बन सकते हो राजयोग की प्राप्ती होगी तुमें राजयोग है यह रही उस लल़की की कुंड़ी और यह रही उस लड़की की तस्वीर जसकी मेरे रास्ते में एक कांटा है, एक लड़का है जो इस लड़की से प्यार करता है जब तक ए लड़का आसपास होगा, तुमारी समस्या बनी रहेगी भाई, यही है जिसने सूरिया भाई को फसाया दुलहन, दुश्मन आपने इन दोनों को मेरे हाथ में सौब दिया गुरुजी राजी ओ, कन्फर्म मुझे लगता था कि मेरे खिलाफ खेलने वाला यह कोई इंटरनाशनल खेलाडी होगा लेकिन यह तो गली क्रिकेट खेलने वाला निकला तुम्हारी वज़ा से मेरा भाई मर गया ए बदमाश अब देख इस किंग का खेल नमस्ते मुम्माई यह क्या प्रिया हमारी कुनली नहीं मिलती है सोच सोच कर मुझे ना रात को नीन दा रही थी ना दिन में चेन और आप है कि किंग के साथ शादिय और रिशेप्शन की तयारी कर रही है बहुत खुब मैडम तुम्हें नहीं पता विजय में कितनी बड़ी मुसीबत में फस गई हूँ जब किंग मेरे घर आया था मेरा हाथ मांगने तब तुम्हें नहीं पता मेरी क्या हालत हुई थी अगर मैं शादी के लिए तयार नहीं हुई तो वो मेरे भाई और बाकी परिवार को मार डालेगा इसलिए मुझे हा करनी पड़ी विजय लड़की उसके सामने आसू बहार ही है फूल इमोसनल का करें सर सीता के आसू तो पहेंगे ही राम जो उसे छोड़ने वाला है लड़की रोएगी लड़का साहरा देगा ऐसे ही तो सीरियल का ट्यार पी टॉप पे जाता है दो मिनिट इंतिजार कर गुरू जी का आदेश है विजय ये किंग बहुत ही खतरनाक है जब भी वो हस हस कर बाते करता है जरूर उसके दिमाग में कोई प्लान चल रहा होता है अगर मैं उसकी नजर से दूर हो जाओ तो उसकी पुलिस हर वक्त मुझ पर नजर रखे वे होती है मेरी हर मूव्मिंट की खबर उस तक पहुँच जाती है और वो अब भी यही पर है एक बार पीछे देखो प्रिया किंग से डरने की शायद तुम्हारे पास हजारों वज़े होंगी लेकिन उससे लड़ने के लिए तुम्हारा प्यार ही मेरे लिए काफी है प्रिया माना कि वो किंग है लेकिन इतिहास गवा है कि राजा को भी बिकारी बनते देर नहीं लगती आने दे उसे मेरे सामने यहीं पेकार दूँगा गुसा देखके लग रहा है वो अपका छाती पे तांडो करेगा सर अब हम का करें एक काम कर उसे फूलों की माला पेना दे सर उस बदमाश को खत्म कर दो माल डालो माल डालो उसे सर अब चिल में सड़ेगा विजे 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 चोड़ो मुझे देखो सब कुछ सससच बता दो तो हम तुमको गर्राइब अबर जाने देंगे नहीं तो हमेशा के लिए गाया आप करवा देंगे बेटा दिमाग में बात घुसी ना कि सुर्या भाई से लूटा हुआ माल कहां रखे हो हां बोलो कि ये माल क्या होता है चलांक मत बनो कि एक्टिंग कर रहे हो देखो हमारे को दुश्मनी नहीं अब मूँ खोलो कौन हूँ मैं राम हूँ दश्रत नंदन कौन से देखे राम हो भाई तुम है अयोध्या का राम सर्यू नदी के किनारे जो नगरी है वही मेरा घर है रुदरप्पा तुम हो कॉमेडी फिलिम देखे हो ना अंदाज अपना अपना जिसमें आमिर यादा जाने का नाटक करता है यो इसे ही नाटक कर रहा है सच्चे सच्चे बताओ माल कहा है याद आया सीता मेरी पतनी सीता किसी दुष्ट राक्षस ने उसका अपरहन किया था मैं और मेरा भाई लक्षमन सीता को वन वन ढून रहे थे ये किसकिन धावन है ना मेरा अनूज लक्षमन कहा है अलो नो टनकीट सब हम लोग आ रहे हैं सर का है इस लड़की की बेल करने के लिए बाहर कोई आके बैठा हुआ है सर कौन आके मराई वक्त पता ही नहीं सर इसमें का लिखा है आप विजय को जेल में नहीं डाल सकते विजय को डी आइडी डिजीज है का डी आइडी ये नाचने वाला प्रोग्राम डांस इंडिया डांस अरे नहीं सर डी आइडी मतलब डिसोसियेटिव आइडेंटिटी डिसोर्डर समझे, यह बीमारी जिस किसी को भी होती है ने, वो अपने आपको कोई और ही समझने लगता है, मेरे बांजे को जोड़ दीजिए सर, अरे वो कौन सा पिक्चर था जी, याद आ गया सर, एक तो चंदरमुखी और दूसरी गजनी, तुम हमको बॉलिवुड फिल्मों का जोलक हो का, बिल्कुल नहीं सर, यह तो मार्केट में एक दम नया है, अब तक बोलिवुड में ऐसी फिल्म बनी ही नहीं है, विजय को अरिस्ट करते समय आपने उसे सिर परबारा था, और उसी चोट के वज़े से वो अपने आपको राम समझने लगा है, अरे प्लीज भाई साब तो आप है महाशक्तिशालिवाली, थनिय भाग हमारे, थनिय महाँ हमारे, थनिय भाग हमारे, जनिय भाग हमारे, जनिय दीजीए, जनि दीजे। लक्षमान मेरे अजुज कहा है तू AO अब यह उसको देखता हूं आप गाड़ी संवालो मैंने संवालता हूं मामा हूँ हूँ तगने अ के अ बाब ऑे बाब ऑे वाँ अ कि का अ का पना आए अ हुआ! अ हुआ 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 है अच्सार Красव प्लिएश्ट करी लिखम्हें व्लिएश्ट अए लगो तंव हाह पूआ यह अर्द काई ही Hey ** ** वव अर्णाव! कर दो कर दो पुलिस की चंगूल से तो तु राम बनके छूट गया अब यहां अभिमन्यू की तरह हमारे चक्रवी हुमें भस गया कहां है कहां छुपाया है मेरे भाई का पैसा बोल बचपन में जब मैं चोर पुलिस खेलता था तब भी मेरे हाथ में पैनिया पैंसिल नहीं असली गन हुआ करती थी जो पुलिस की गन से नहीं डरा वो गुंडों की गन से डरेगा अरे तेरे मामा की जान खतरे में है ट्रिगर दबाते ही चित्रे उड़ जाएंगे इसके कांट डाउन स्टाट वन टू फ्री क्या दो रिखो मोस मैरा ही डाउट क्लियर कर दो मरने के बाद भी महेरे मामा का बैंक बैलन्स जीरो रहने वाला है At least, इनके जिंदा रहने की market value तो बता दो उरे बाप, परे market value पूच रहा है, यह क्या कर रहा है अरे यह बातें करके हमारा time waste कर रहा है, खतम कर दो इसे Hey, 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 fighter भाई मुझ मानने के लिए आप सब को रोकड़ा, payment, फैसा, कितना मिलने वाला है या फिर बिर्यानी और दारू के चैरीटी पे जी रहे हो हाँ मुझे वादा किया था ओन्दू स्पॉर्ट पेमिंट बिलेगा मेरे को पांच हजार पांच हजार बोलो था क्या फालतो गीरी है दो हजार के लो बजट में मुझसे हाफ मडर करने को बोलते हैं क्या बात हुई है इतनी नाइनसाफी एक के पैर में शूज और दूसरे के पैरों में हवाई चप्पल गुरू भाई आपके राज में यह हो गया रहा है तुम लोग मुझ क्या देख रहा हो माड़ा लो इसे खत्म करो रुकिये सार यह लड़का एकदम सही बोल रहा है यह हुई नबाद हुई जाइ हुई तुम दूब लुई है हुई क्या गए हुई र congress हुई है यह थखबाद महात्मा गांधी वाली हरीपत्ती मेरी तरफ से हरे को 20,000 वो भी ओन्दा स्पाट पेमेंट अब बताओ गुरु भाई के साथ कागस के ऐरोपलेन में उड़ना है या फिर मेरे साथ असली ऐरोपलेन में रोटी के बजाए पिज़ा मिल जाए तो क्या बात है मेरे लिए पेमेंट ओके है तुम कहां जा रहे हो तुम ऐसे नहीं जा सकते तुम्हें और पैसे चाहिए तुम्हें दूंगा जेखो मेरी बात सुनो रुख जाओ उस पर भरोसा मत करो रुख जाओ फ्लीज धुरु भाई अपनी या गण है ने अपनी जेब मेरा खिदो थेंक्यू अगर मैं तुम्हें इसी वक्त दिवाली के बोनस के तौर पर 20,000 देदू तो क्या तुम गुरु भाई की चिता पर पटा के उड़ाओगे भाई इसकी चिता पर पटा के तो क्या आप कहेंगे तो पुरे शहर को दावत दे देंगे आप बस हुकम कीजिये भाई हुकम कीजिये चिंता मत कीजिये गुरु भाई मैं तुम्हें कुछ ने करूँगा जा कर बोल दो उस किंको अपने किले को और मजबूत कर ले क्यूंकि उसके सिहासन को हिलाने मैं आ रहा हूँ ओर अन आउट आउट ज़रा रेडियो सुनते हैं अगर आपका ब्रेक अप हुआ है तुम मुझे कॉल कीजिए आपके तूटे दिल का इलाज है तुम ने सुना भांजे सुना तुम ने इसने तुम्हारे साथ ब्रेक अप किया और चली दुन्या के पेच अप करने क्या ये ठीक कर रही है आ ठीक छे बोला बन कर दो उसे मामा सोरी यह बैचारो मेरो भांजो अदूखी इछे उसे खुश करने के लिए मेरे को कुछ करना होगा क्या करूं क्या करूं भांजे मेरे को एक आइडिया आया है उदर देख यह अम लोग कितने अच्छे हैं लेकिन ये लड़किया है दिल तोड़ देती है भांजे अगर हम किसी लड़की को अगर मेंगा पिज्जा भी खिलाएंगे ने तो वह कहेगी इसमें थोड़ा सा नमक कम है इनके कंप्लेट्स खतम ही नहीं होते है भांजे तू एकदम सीधो अच्छे इसलिए तुझे पूरी दुनिया अच्छी दिखती है तु कुछ में कहले लेकिन यह लड़की प्रिया तुमारे एमोशन के साथ नहीं कहल सकती नहीं कहल सकती मामा मेरी प्रिया को कुछ मत कहना मामा मेरे को भी क्या हो गया छोड़ा मैं अपने एक्स बहू के बारे में ऐसा नहीं बोल सकता है यह देखा यह देखा तुमने जो यांजो दो दो किंग है यह इसी ने तेरी जिन्द की बारबाद कर दिया और आप तेरे को इसकी शकल हर दीवार पे देखनी पड़ेगी क्या थ्लोडे की फश्टर घिसमें वह दाथ दिंखा कर हसराव कर मारता हूं किदर से पथर किदर किदर कढर मामा इख्यान है बांजये तोईसे नहीं सकता सकता तेरे को अशिए सबक सिखा नहीं होगा मामा मामा क्या कर सकता हूँ यह भांजे डोंट अंडरेस्टिमेट दे पावर अफ मेन रहो खान मेरे पास एक आइडिया छे बखो हम तुम्हारी प्रिया किडने फो गई है ऐसा मीडिया वालों को बोल देंगे फिर वो हमें कोल करेंगे और हम उन्हें सारी सच्चा ही बता देंगे सुबा होने से पेले यह खबर ब्रेकिंग न्यूज बनेगे बांजिया ब्रेकिंग न्यूज आधी राज को आई एक अंजान कॉल ने एक संसनी फैला दी है राज शेकर उर्फ किंग ने रेडियो आज जी प्रिया का अपहरण किया है राज जी की जनता ये जानना चाहती है कि कहीं है कि कि कोई नई चाल तो नहीं है या फिर किंग के खिलाब ऑपोजिशन वालों नही किंग क्या हुआ देख तेरी पतलून पढ़ गई ना क्या करेगा क्या नई पदलून सुई रागे से सिल्कर पहनेगा या फिर नई पतलून खरीदेगा अर्जे प्रिया के पिछे का राज अभी तक राज ही बना हुआ है खबर भेली है कि रात और आपर आरजे पृया और ग्रह मंतरी किंग में शादी कर दी है और वो दोनों अपना हनीमून मनाने के लिए ऐस्टेलिया गयुए है अब आजे प्रिया के किड्नापिंग के बारे में जानने के लिए बार-बार ग्रहमंत्री से संपर करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन अभी तक ना उनसे कोई बात हुई है ना कोई स्टेटमेंट आया है क्या उन दोनों की सच में शाधी होई है या फिर शादी का नाटक कर रहे है घिर的是 जवाल नहीं है यहां की जरता का सवाल है उसे जवाम चाहिए यही यही है यही है असली ब्रेकिंग इतना चिल्ला क्यों रहे हो सुच्छ भारत मिशन फिल्म के लिए तुम्हें कोई हिरोइन मिल गई क्या वह ब्रेकिंग न्यूज बद गई सर मीडिया वालों को कैसे संभूतित करेंगे मेरे प्यारे मीडिया दोस्तों ऐसे लिखो ओके सर अम जो भी कहेंगे मीडिया को फ्रेंडली लगना चाहिए राजा श्रीकान मीडिया वाले बार-बार फोन कर रहे हैं क्या जवाब देना है उन्हें कुछ तो बताना पड़ेगा ना मीडिया से क्या क्या कहना है गुरू जी ने बता दिया है अपने पार्टी वोकर्स और हमें सपोर्ट करने वाले आईटी और बीटी इंप्लॉईज को पार्टी आफिस में बुला लो साथ में मीडिया वालों को भी पॉलिटिकल गेम क्या होता है यह किंग उन्हें बताएगा यह सीधा प्रसारण है मैं यहाँ जैशक्ती पार्टी के आफिस के बाहर खड़ा हूँ और हम लोग किंग के बाहर आने का इंदजार कर रहे हैं अब देखना यह है कि वो आरोफों का खंडन कैसे करते हैं जैशक्ती पार्टी जिनदा भाड़ नमस्ते मेरे पार्टी के लोग मीडिया के खिलाफ जो नारे लगा रहे हैं उनके लिए मैं माफी चाहता हूँ मैं पूरी तरह सहमत है कि हर बार मीडिया के सहियोग ने ही मुझे केंग बनाया है और अब आप मुझे अपराधी की तरफ प्रस्तूत कर रहें आपने मुझे भ्रष्टाचारी और अपराधी नेताओं की लिस्ट में बिठा दिया है तो मुझे नहीं लगता कि अब मैं किंग कहलाने के लायक रहा हूँ इसलिए आने वाले चुनाव में मुख्य मंत्री बनने के लिए मैं उमिदवार के तोर पर खड़ा नहीं रहूँ सर तो अगला मुख्य मंत्री कौन बनेगा आपको नहीं लगता आपका ये फैसला जलबाजी में लिया हुआ है सर कभी कभी राज कारण में सोचने के लिए वक्त ही नहीं मिलता मैं मुख्य मंत्री पद का उमिदवार नहीं बनूँगा इसका मतलब ये नहीं कि मेरी पार्टी पूरी तरह खत्म हो जाएगी आप अपने अखबार और चैनल पर उसका नाम हाइलाइट करोगे ऐसा उमिदवार मैंने मुख्य मंत्री पद के लिए चुना है वो आपके लिए आपरिचित नहीं है उसने पहले ही अपनी आवास के जरीए सबका दिल जीत लिया है और अब वो राज कारण में उतर कर एक बार फिर तुम सबका दिल जीत लेगी इसका मुझे पूरा विश्वास है आई इंट्रिड्यूज आपकी प्यारी आरजे आरजे प्रिया प्रिया सिम्हा हमारी पार्टी निस्वार्थ भावना की प्रतीक है राजा ने एक बार फिर से इस बात को साबित कर दिया है इसलिए अलग-अलग छेत्रों में काम करने वाले नोजवान जिने समाज के प्रतियास्था है वो खुद आगे बढ़कर हमारी पार्टी जॉइन कर रहे हैं और देश सिवा कर रहे हैं जैशक्ति कार्टी जिन्दाबाद! जनतंत्र के नाएकों और मेरे मीडिया दोस्तों जिस तरह आपने हमेशा मेरा साथ दिया बिलकुल उसी तरह आप इनका भी साथ दीजिए राज्य के इतिहास में पहली बार ऐसा होने जा रहा है जहां एक महिला का मुख्यमंत्री पद के लिए चुनाब हो जैशक्ति पार्टी के सहकारी और इस राज्य के पूरी जनता को मैं प्रिया सिम्हा का नमस्कार आज के दिन ने अपना नाम राज्य के इतिहास में लिख दिया है आज के दिन किंग के फैसले ने ये थाबित कर दिया है कि वो सिर्फ किंग ही नहीं वो किंग मेकर भी है अब देखते हैं पॉलिटिक्स क्या रंग लाती है जैशक्ति पार्टी की ताकत और राजर के जंता की ताकत एक ही है कहकर किंग ने अपना भाशन पूरा किया जिस तरह तमिल नाड़ु में अम्मा की सरकार चली थी उसी तरह अपने राजी में भी एक स्ट्री का राज चलेगा ऐसा लग रहा है एफ-एम रेडियो पर पिक्चरों के काने बजाने वाली अब इस राज की सीम बनने वाली है ये क्या पकवास है किंग ने फिर से एक बार साबित कर दिया है कि पत से ज़्यादा पार्टी इंपॉर्टन्ट है किंग ने प्रिया सिम्हा का नाम सीम उमिद्वार के तौर पर घोशित कर दिया है जय शक्ति पार्टी की मुख्य मंत्री पत की उमीदवार प्रिया सिम्मा को ही आप लोग वोट दीजिए हमारी नशानी अंगोठा आइटी और बीटी के लोगों ने हमारे काम करने का तरीका ही बदल दिया है लो इसका प्रिंट आउट निकालो और आफिस भेज़ दो ठीक है यहां पर सयम की ज़रुवत पड़ती है धैर रखना होता है कोई भी फैसला लेने से पहले तुम्हें अपने सीनियर से सलाह लेनी चाहिए ठीक ऐसा हालो एक्स्क्यूज मी वो फाइल देंगे सर यह नेटवक नहीं आ रहा है प्लीज एक्स्क्यूज मी अभी आ रहे है यह मामा यह क्या है पहले कभी देखा नहीं हो हां यह चीटर कहीं की यह लड़की चीटर कहीं की मेरे अगरी भांज्य का दिल तोड़के चल दी आप सुन रहे हैं रेडियो मिर्ची 98.3 FM सीचुएशन है गरमा गरम ऐसा लग रहा है कि ब्रेक अप की सीचुएशन बहुत ही गर तुम मुझसे पहले की तरह बाते नहीं कर सकते अब मैं आरजे प्रिया नहीं हूँ फ्यूचर सी एम हूँ तुम्हे इस बात पर कोई शक है क्या बाशन देना भी सीख गई हो तुम्हें पता चला डाइमंड का है कैसा डाइमंड ओ माइ गोड यह सब क्या चल रहा है तुम ए प्रिया हम बच्पन से दोस्त हैं और मैं तुम्हारी जरूरत को तुमसे अच्छा समझता हूँ बताओ प्रिया क्या प्राब्लम है विजे मुझे वो प्रिया तुम हसो रोलो गुसा करो मायूस हो जाओ इन में से तुम कुछ भी कर सकती हो लेकिन मेरे होते वे डर नहीं सकती डरना छोड़ो और बताओ क्या हुआ वो किंग राजशेखर एक बार मेरे घर आया था इतने सारे लोग हमारे घर क्यों आय थे जानने के लिए मैं पापा के पास वाले कमरे में खड़ी थी जानते हैं यह सबसे खास डाइमंड है एकदम खास विक्रम सर मैं वैसे भी बैंगलोर जा रहा हूं आप यह डाइमंड मुझे दे दीजिए मैं खुद सीम साब तक पहुचा दूँगा ओ फाइन यहां सिगनेचर कर दीजिए लेकिन यह कागस तो खाली है सर कंटेंट हम लोग लिग देंगे आप बस साइन कर दीजिए मुझे आप पर पूरा भरोसा है कई भी कभी भी आप जो भी कहेंगे मैं कर सकता हूं आपने बढ़िया काम किया हो गया है रुद्रप्पा जरा देखो गाड़ी आई है क्या विक्रम सर जी सर आप तो देश के लिए अपनी जान तक दे सकते हैं बहुत किसमती से आपने स्यूसाइड नोट पर साइन कर द तुझे क्या लगा यह टाइमेंड सरकार को देखर तु देश सेवा कर रहा है देश सेवा कर रहा है पाप्पा पाप्पा मेरे पापा मेरे लिए क्या पुरी दुनिया के लिए भगवान थे वो इस देश की शान थे गौरव थे लेकिन उस राक्षस ने मेरे पापा को माहर डाला गाँवालों को भरोसा दिलाया कि उन्होंने आत्मात्या कर ली उसने मेरे देश भग्ध पापा को अदेश द्रोही साबित कर दिया और गावालों ने हमें गावं से बाहर कर दिया जिस इंसान को प्रेजिडेंट मेडल मिला था ऐसे इंसान को पुलिस डेपार्टमेंट बूल चुका था और इसकी वज़ा सिर्फ किंग है आज बीस साल गुजरने के बाद वो फिर एक बार हमारी जिंदगी मे भाया ने जो जगह ऑस्पिटल बनाने के लिए खरीदी थी उस पर वो अपना हग दिखा रहा है मुझे डर है कि वो फिर एक बार मेरे लोगों को मुझसे दूर ना ले जाए मैं तुम्हें खोना नहीं चाहती प्रिया एक गेम खेले क्या बोल रहे हो तुम गेम प्रिया ग वो गनतंत्र का ऐसा राजा होगा जो अपने ही सिहासन को खुद ही बरबात करके रख देगा उसके सामराज्य को बरबात करने के लिए मेरे पास एक गेम प्लैन है तुम्हें याद है जब हम मोबाइल स्टोर गए थे तब मुझे वो ब्रोकर मिला था उसने मुझे किंग के लड़की ढूंड रहा हूं भाई उसे जैसी चाहिए वैसी लड़की मिल गई तो मुझे अच्छा कमिशन मिल जाएगा भाई तब मैं तुम्हारे सारे पैसे लोटा दूंगा लेकिन ये बात हमारी मदद कैसे करेगी ज़रूर करेगी ये किंग हर छोटी बात गुरू जी के कहने पर करता है उसके बगएर उसका पत्ता नहीं हिलता गुरू जी का हर शब्द उसके लिए भगवान का शब्द है और उसकी यही वीकनेस इस गेम में हमारा ट्रम कार्ड बनेगा उसे जैसी लड़की चाहिए थी वैसी लड़की कि उस ब्रोकर को मिल गई है अब मैं तुम्हारी कुंडली उसकी कुंडली से बदल दूँगा हमारी कुंडली मिलाने के बहाने मैं उस गुरू जी के पास वो कुंडली पहुँचा दूँगा राजयोग के लालत से गुरू जी के कहने पर वो शादी के लिए तयार हो जाए और यह हमारी पहली चीत होगी मुझे हमारा कोई जेम्स बॉन्ड वाला प्लैन होगा उसं किक recent मिरी शादी यह तुन्मारा गेम है प्रिया, किंग के लिए वो डायमंड उसकी असली कीमत से कई ज्यादा कीमती है हम उसे वापस लाएंगे तुम्हारे पापा के इच्छा थी कि डायमंड सरकार के खजाने तक पहुँच जाए हम किंग के खिलाफ नहीं जा सकते हमें उसके साथ रहना होगा, उसे समझना होगा और उसकी हर चाल पर हमें नजर रखनी होगी तुम अंदर खेलोगी? और मैं बाहर लेकिन ये किंग जो आधा चानक क्या है और आधा शकुनी है किसी पे भरोसा नहीं करता तुम्हें किसी भी हाल में उसके किले में जाना ही होगा और पता लगाना होगा डाइमंड कहा है और मैं उसे चुरा लूँगा प्रिया किताबों की प्रेम कहानियां जैसे कि रोमियो जूलेट, लेला मजनू ये मरने के लिए इंस्पायर करती है लेकिन मैं चाहता हूँ हम जिन्दगी बर खुशी-खुशी जीए तो गेम शुरू करें तो तुम दोनों मीलकर बोलीवूड सिनेमा को होलीवूड सिनेमा बनाना चाहते हो है लेकिन डायरेक्टर होने के नाते बहता दूँ हां कि ये कहानी वर्क आउट नहीं होने वाली डायरेक्टर सर आप फिल्मों की जूटी कहानियों को बॉक्स ओफिस पर हिट कर देते हो लेकिन जो कहानी असल में हो रही है उसे डिसकरच करके नहीं चलने वारी बोल रहे हो प्रिया कही हमारे फिल्म के विलन को हम पर शक हो गया तो चांसी नहीं उसकी कॉफी में नमक डाल दूँ तो भी वो शक्कर समझ के खुशी-खुशी पी लेगा भांजे यह तुम्हारे ब्रेक अप की बाद तो समझ में आ गई लेकिन हमने जो रास्ते पर दारू पी कर जो गाना गाया था और मीडिया को कॉल किया था उसका क्या इसका मतलब तुमने उस राच्छरा पी नहीं थी ठीके ठीके यह लो डायमेंड का क्लू मैं बात में तुम्हें मैसेज करूंगी राजा तुम यहां एक्सरसाइज कर रहे हो मेरे ख्याल से तुम्हें योगा छोड़कर निउस देखनी चाहिए यह देखो एक्सराइज के अनुसार इस बात में कोई शक नहीं कि राज्य के मुख्यमंत्री जैशक्ती पार्टी की बनेंगी देख रहे हो ऐसे एक्ट कर रही है जैसे पार्टी की चीफ यही है हम जीत के पटाके फोड़ रहे हैं कहीं ऐसा ना हो कि हम इसी में जल जाएं देखो राजा गुरु जी के राजियों के चक्कर में तुमने इस लड़की को सीम का केंडिडेट बना दिया कहीं ऐसा ना हो कि रेडियो पर गाने बजाने वाले लड़की सच में राजी की सीम बन जाए गुरु भाई टेंशन बढ़े तो ग्रीन टी पीनी चाहिए सेहत के लिए अच्छी होती है गुरु जी ने कुछ और ही प्लान बनाया है मैं उन्हें ऐसे ही किंग मेकर नहीं बुलाता हूं पियो पियो गेम खेलें यह को और गेम तेरे को ना बांज यह ओलिंपिक में हिस्सा लेना चाहिए था इंडिया को दो चर्मेडल ऐसे ही मिल जाते हैं क्लेक्शन केंपेंड की पब्लिसिटी के लिए सिनेमा के हीरो हिरोईन और इंटरनेट पर कॉंट्रोवर्सीज बना कर जो फेमस होते हैं उन्हें बुला लो और साथ में उस लड़की को भी बुला लो जिसकी संस्था के लिए हमने पैसे दिये हैं मीडिया हमें सूपर कवरेश देगी गुरु भाई प्रिया ने खबर दे थी कि पार्टी के किसी आदमी के पास ही वो डाइमंड है और ये नियूस कंफर्म है अब हम दोनों को उसे चुराना है चोरी करना जरूरी चाहे है ओक्यै अच्छे गुरु भाई गुरु जी का कॉल आया था उन्होंने मुझसे कहा कि राजा, प्रिया के साथ तुमारी शादी होने में देरी होने से राजियोग में भी देरी हो रही है लेकिन तुम निराश मत हो न, मेरे पास सारी समस्याओं के उपाय हैं, ग्रहन के दिन उसकी बली चढ़ा दो इससे तुमें सकल सिध्धी योग प्राप्त होगा, तुम ही मुख्यमंत्री बनोगे प्रिया को मारने के लिए ग्रहन के दिन फॉरण से किसी शूटर को बला लो हम ऐसा खेल रचाएंगे कि मीडिया को लगेगा कि प्रिया को आपोजिशन वालों नहीं मारा है लोग मुझे सांत्वना देंगे, किंग सर, किंग सर क्रिपा करके इस राज के मुख्यमंत्री पद का आप स्विकार कीजिए और फिर मैं एक इमोशनल स्पीच दूँगा आपकी सेवा ही मेरा धर्म है, आपकी सेवा के लिए ही मेरा जन्म हुआ है फिर मैं सीयम बन जाऊंगा मामा, अब मैं किंग के पॉलिडिक्स के पिच पर ऐसी गुगली बॉल फैकूंगा के किंग हो जाएगा, LBW आउट हर कट आउट पर तुम्हें मेरा ही चहरा दिखाई देगा क्यों ब्रदर, फेस्बुक पर तुम्हारी यवा है? नहीं सेर, मेरी तो सिर्फ फेस्बुक पर आवा है, आप तो हर जगह चाहे हुए है मुझे भी आक्टिंग का चांस दो आप तो कमाल के एक्टर है, मैं देख रहा हूँ बड़ा डिरेक्टर बनेगा मामा, अगर हम पकड़े गए, तो यहां लोग हमें मार मार के फुटबॉल बना देंगे केरफूल मामा हम सिनेमा वाले है, हम सिरफ मोबाइल का इस्तेमाल करके लोगों को घोष्ट पर भी बिरिव करा देते तो मेरे यह जुन-जुना है शांती से काम लो मामा, सब का बुरा टाइम आता है, कहीं तुम्हारा बुरा टाइम ना आ जाए, इसलिए और कॉन्फिड़न्स मत दिखाओ, बी केरफूल ओके भांजे, आइम रेडी फॉर ओपरेस्ट डाइमंड रोकेट, नौप हिरोईन मेडम, प्लीज प्लीज सर पार्टी कितनी कलरफूल लग रही है पार्टी में आने के लिए थांग, इस ओके यह हैं दीपा काम अगती जानता हूँ, मैंने इनकी फिल्में देखी हैं माधुरी दिख्षित के बाद, अगर मैं किसी का फैन हूँ, तो वे इन्ही का फैन हूँ वेरी गुड़, वेरी गुड़, मुझे आप जैसे लोगों का ही सपोर्ट चाहिए डेफिनेटली सर, आप चैरिटी का बहुत काम करते हैं, मैं हमेश आपके साथ हूँ, सर प्रिया इन्हे ड्रिंक पिलाँ शौब, कम यह आओ डैनियल भाई, मैं आ रहा हूँ, आ रहा हूँ महच्छर, प्लीज, महच्छर भाणजे, आने जाने वाले हर एक पर मेरी बारिक नजर है, लेकिन मेरे को कोई कुलू नहीं मिल रहा है मामा, टीम कितनी भी स्ट्रॉंग क्यों नहीं हो, लेकिन अगर उसे आप जैसा कैप्टन मिल जाए, तो वो टीम वर्ल्ड कॉप तो क्या, हाई स्कूल की मैच तक नहीं चीछ सकती वाइट, येलो, ब्ल्यू, रेड, हैपी बार्थ दे अगर किंग को पता चलाना कि आज मेरा बिर्थ डे है, तो हमारी फिल्म यहीं खत्म हो जाएगी मैडम, मैं ऐसी ब्लॉक बस्टर फिल्म हूँ, जो पूरे साल ठेटर में सुपर हिट रहती है मुझे टेंशन मत दो, जाओ यहां से समझ में नहीं आता, इस लड़की को कैसे पटाओं मामा, कुछ तो जोल है यह दीपा कामत के वेस्टर ड्रेस के साथ माथे का टीका कुछ मैच नहीं कर रहा यहां हर कोई उस कमरे में जाता है और माथे पे टीका और हाथ में रक्षा बंधन का पीला धागा बांगर बाहर आता है मुझे लगता है, गुरुजी भी इस पार्टी में मौझूध है मामा पार्टी में सबसे पहले गुरुजी तो पदा रहे थे, मैंने उनसे आशिर्वाद लिया था, लेकिन तुम उन्त की तलासी कैसे लोगे, क्या हुआ बांजे, एनी प्रोब्लेम, कितने बेवकुफ हो मामा, कुछ समझ में नहीं आता तुम्हें, वो विजह श्री रत्न, मेकर गुरुजी के पास ही है, मैं पक्चोका हूँ, बच्चों की तरह लुका छुपी खेल कर, अब मैं डायरेक्ट जाकर रेट डालूंगा, ओके, एक्शन, इस एलेक्शन में खड़ा होने की सोचना भी मत, तुम्हें एक विवोट नहीं मिलेगा, गलती से भी ऐसे गलती मत करना, वरना तुम डूब जाओगे, अस्ट दोश है तुमारी कुंडली में, गुरुजी, इसके लिए कोई उपाए, सर मुझे भी आपकी पाटी में एक सीट दीजिए, हाँ, मैं टिकेट मास्टर हूँ, टिकेट बाटना मेरा काम है, आपको फ्री में एसी का टिकेट द मैडम, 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 एक सेलफी तो लेने दीजे, मैडम, कुछ तो गोलमाल है, कुंडली के हिसाब से आज इसका बौधर्टी नहीं है, चलकर गुरुजी से प्रूचें, बेवकूफ कहें के, राज तंद्र, राज योग, किस बेवकूफ ने तुम्हें किंग मेकर बनाया, वो हमें चूना लगा कर चला गया, ये क्या बके जा रहे हो, गुरु भाई, मैं अब भी किंग हूँ, इन गर्फरेंड, बॉइफरेंड को, हमेशा के लिए एक दूसरे स दूर कर दूगा, शान्त हो जा राजा, तुम्हारी ग्रह गति ये भी तेल लगाने गई ग्रह गति, ग्रह गति को चुलहे में डाल दो, उसे तुम चिता पर क्यों नहीं डाल देते, जा दो, देख क्या रैचल, अमें किसी ने आमें साथ देख लिया तो गडबड हो जाए अलो, मिस्टर बदमाज, ध्यान से सुन, गर्ल्फरेंड बॉइफ्रेंड ने मिलकर मेरे साथ बहुत अच्छा गेम खेला, तुमने मेरा डाइमंड चुराया उसके बदले में, मैंने तुम्हारी गर्ल्फरेंड को गन पॉइंट पर रखा है, मैं तुम्हें डाइमंड वा कि एक पल की देरी नहीं करेगा ये बदमाज तुम्हारात्म दूर् rho राव राग शुनां भी एक जानाधना रामा अच्रूंगिण चंत्या माह भुचाविक्राइम, राभ्धर शुनाच्क मिले वट्रिमान, जैल्फराण भरामा Rama, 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 Rama Ujjyalonra Rama, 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 Jude Shri Rama Rama Param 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 Nam नार्मा, रामा, रामा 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 बिची रामा IBOS, RDY, ECAK八ग यहागी। रामश्दग। आद्ट paso करो कि प्यार्माधन थे गेतकेна अच्छ़ु दिप्टत्र छाsky महा, फुचा, स intimidate , बाधै प्राक पर रोष। प्रामार। जितारा सिता प्रिया करा सहार नादी सुराच्छत बनाया सुरा बीला रधुबरा रामना हरा बीरा बाधुकरा बीला बीकलत視 को फाथं भी थहार Japan कि अे कर 00.003 भीला पुट्ट्वेश力 पुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट अगर बसको अपना ही इड में किया उरा ating में go D किया है अ, हम किया ओना, इंग दो sixPO किया ह है, ठेस मैं टूल याऊे अमे nुओ गूओ इस परे में रहिए इसमойти तेसमे हाई है इधर देख लड़की उपार है विच्च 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 हुँ है है बसकरो है हिरो चप चाप डाइमंड देदो मैं तुम्हें लड़की के पास ले जाऊगा मैं अपनी प्रिया के लिए डाइमंड तो क्या जान जान भी दे सकता हो गुरु भाई, कोरे कागस पर सुिसाइड नोड लिखवा कर मुर्डर को कवर करना ओल्ड टेक्निक हो गई है, इससे मारने के लिए नई टेक्निक आस्माएंगे तुझे टाइमंड मिल गया है, प्रिया को छोड़ दे लिजे, देखो तुम मेरी चिंता मत करो, मेरी खादर यहां से चले जाओ ए गुरु भाई, यह दोनों तो मेगा एपिसोड बना रहे हैं, तुम्हे तुम्हे रुक आप, प्रिया प्रिया, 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 प्रिया ओ, सॉरी बिरी, लोमियो, तेरी जूलियट तो गई, चलो उठाओ इस डेड बोडी को, बाहर ले जो रुद्रुपा, ले जाओ इसे यहां से रुद्रुपा हर न्यूस्पेपर टीवी में खबर दे दो इसने अपनी गर्ल्फेंड को नहीं बल्कि फ्यूचर सीम को मार दिया है अब से मैं किंग भी हूँ और किंग मेकर भी दर्शको एक दिल दहना देने वाली खबर सामने आई है जिसे सुनते ही आपके पैरो तले जमीन खिसक जाएगी ये किसी आम लड़की का नहीं बल्कि राजी की होने वाली सीम प्रिया सिना का कतल हुआ है पार्टी आगे क्या निर्डे लेने वाली है ये जानने के लिए हम पार्टी कारिया दिख्ष गुरु भाई से बार बार संपर्ख बनाने की कोशिश कर रहे हैं पार्टी के कारिया दिख्ष गुरु भाई ने हमसे खुद कॉल करके बात की अब हम किंग के घर के पास है आप ये खट्टा लाइब देख रहे हैं हे छोड़ा मुझे चलो छोड़ा छोड़ा मैं स्टेट के होम मिनिस्टर हूँ जाओ जाकर पहले वारंट लेकर आओ सिक्यारिटी सिक्यारिटी सर आपको इस खुर्सी पर बिठाने वालों नहीं आपका वारंट निकाला है आप कोपरेट कीजिए तो हम आपको शांती से ले जाएंगे वरना खामखा आपकी बेज़ती के बारात निकालेंगे अब आप ये तै कीजिए कि आप आखिर जाना कैसे चाहते हैं आराम से मुझे वहरेश के बगर अरेस्थ नहीं कर सकते हैं एच छोड़ो मुझे मतना मैं एक एक को देख लूंगा मैं राज जिकात क्रहमंत्री हूँ एक गुरुभाइ गुरुभाइ रियाज कुबलाओ गुरुभाइ रियाज कुबलाओ जबी करो आहन पयोगा एक 一 के अर्स्सकेणा के मुझ्टे करें। विट्षियम पोर्डरॉडर् से मूद्लि कॉझनी हुआ हैं। अर्शकों, इसकारी एंपर के लिए कुछा है। इन यता में खब्द घ्रह दोधेन। मैं तो कहता हूँ कि उसकी बॉड़ी को समंदर में फेक दिया जाए ये मेरी डिमांड नहीं है ये जनता की डिमांड है प्रिया सिमा के मर्डरर किंग को एरेस करने का एक्स्लोजिव वीडियो देखी इसे देखकर विश्वास नहीं होता देशभक्ती का नाटक करने वाला किंग एक खूली निकलेगा ये शोकिंग है ये जनतंत्र पर लगा कलंक है मुख्या मंत्री राम सिलफ ने एक स्पेशल टास्क फोर्स को न्यूक्त किया है और उस फोर्स का सूर्या श्रिवास तब को हेड बनाया जो इस काम को अंजाम देंगी किंग के कुकर्मों में साहभागी होने के लिए पुलिस ने पुलिस प्रम्हा गुरुजी को भी अरेस्ट कर लिया है आज किंग के परसनल बॉडिगाड व्यास खान को भी पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है उसके खिलापी सबूत मिले है जिस किंग को आज तक देश भक्त कहा जाता था उसे अब देश द्रो ही करार दिया गया है कई सालों तक जो इंसान मीडिया को बेवकूफ बनाता आया है आज उसी किंग का जूटा चेहरा मीडिया के सामने आ गया है यही है यही है इस राज़ी की अजनी बेकिंग निउस किसी को तुमसे बात करनी है हम हलो किंग भाई मैं हूँ विक्रम प्रताब सिम्मा का जमाई तुमारे बुरे दिन लाने वाला मैं चूब बदमाश तुमारे क्या दुश्वनी है मुझसे क्यों कर रहे हैं मेरे साथ ऐसा रिवेंज सर रिवेंज तुमने मेरी प्रिया के पापा विक्रम प्रताब सिमा का कतल किया और उसी कतल को सुसाइट बताकर उन्हें देश ड्रोईट हराया उसी बात का रिवेंच तुन्हें किसी दो ठके के पुलिस वाले को घृड लिया ना इसलिए इतना ज्यादा हो चल रहा है हो सकता है वो तुमारी नजरों में दो ठके का पुलिस वाला हो लेकिन आज के बाद पब्लिक उन्हें नैशनल हिरो मानेगी और वही हिरो तुमारे सामने बैठा है रोत्रपा सर आप रेटार्मेंट के बाद पेंशन किस हक से लेंगे जबकि आपने कभी पूरी इमानदारी से काम किया ही नहीं तुम कहना क्या चाहते हो? विक्रम प्रताप सिम्हा एक इमानदार देश भक्त पुलिस ओफिसर जब किंग ने उनका कतल करके उन्हें देश द्रोही ढहराया उस वक्त एक पुलिस वाला होने के नाते आपने एक्शन क्यों नहीं लिया सर अभी भी ज़्यादा देर नहीं हुई है रुद्रपाज सर बस एक बार इमानदारी दिखा दीजे तो उसके लिए मुझी क्या करना होगा? गेम सर हमें एक गेम खेलना होगा तुम्हें लगता कि इस बेवकूप बुढ़े का साथ लेकर तुम उसे गेम जीत जाओगे? जेल में जाने के बाद भी मेरा पावा बटन मेरे हाथ में है ठीक है मिस्टर किंग मैं तुमसे एक सवाल पूछता हूँ रामायन में जिसकी वज़ा से रावान युद्ध हार गया वो कौन है? और कौन? विभीशन हाँ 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 इक्जाक्ली उसी तरह हमारे गेम में विभीशन दूसरा कोई नहीं आपका भाई है गुरु भाई आपका छोटा भाई सूरिया लंडन में क्या कर रहा है? एए तुम सूरिया के बारे में कैसे जानते हो? सूरिया जिन्दा है वो लंडन में रोड साइट पे फूलों के बुकेस बेचता है क्रिकेट बेटिंग का बेताज बादशा सूरिया भाई लंडन में फूलों के दुकान चलाता है क्या किस्मत है? अगर किंग को पता चला कि सूरिया मरा नहीं है तो आपको मरना पड़ेगा एक बात बताईए गुरु भाई आप किंग से उम्र में बड़े हैं उसे तो आपकी इज़द करनी चाहिए ना? लेकिन उसने आपको आसिस्टेंट बना रखा है? तुम मुझसे क्या चाहते हो? गेम भाई हमें एक गेम खेलना होगा प्रिया को मारने के लिए ग्रहन के दिन फॉरण से किसी शूटर को बुला लो राजा को प्रिया की सच्चाई का पता चल गया है वो कली उसे मारने वाला है अब हम क्या करेंगे? विजय? शूटिंग एकदम रियल होगी गुरु भाई लेकिन गन पक्की नकली होगी खिंग प्रिया पर गोले चलाएगा या आपको मोबाईल में रेकॉर्ड करना होगा उसके बाद मैं प्रिया को सेफली अबरोड भेज दूँगा और उसके बाद यहाँ पर हरी सहाब पुरे देश को प्रिया के मरने की ब्रेकिंग निउस देंगे गुरु भाई पार्टी का कार्या धक्ष होने के नाते आप सीम से किंग का अरेस्ट वारन निकबवा सकते हैं किंग प्रिया पर मेरे सामने गोलिया चलाएगा और मैं उसे बचा लूँगा पका ट्रैजिक फिल्म का क्लैमेक्स लगेगा गुरु भाई तुम राजा को अच्छी तरह नहीं जानते विजे प्रिया को मारने के बाद वो मरी है या नहीं ये देखने के लिए उसकी पल्स जरूर चक करेगा तब क्या होगा गुरु भाई नो प्रॉब्लम कुछ लोगों में जर्म से ही उनके रेडियल नर्फ से पल्स नहीं मिलते ये एक बर्थ कंडिशन है प्रिया के पल्स चेक करो अट अनी गिवेन अफ टाइम तुम्हें पल्स नहीं मिलेगी औरे वाव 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 ये तो मेडिकल मिरिकल है जिस चीज को तुमने इतने सालों तक छुपा कर रखा उस विजैश्री रत्न को गुरु भाई और रुद्रपा ने सेफली गवर्मेंट को सौफ दिया है केंग उस भूडे डॉक्टर और गुरु भाई की मदद से तुम्हें क्या लगता है मेरे ही बनाए गेम से मुझे बाहर कर देना इतना आसान होगा मैं अभी भी होम मिनिस्टर हूँ तुम्हारी खुशियों पर पानी फिरते मुझे देर नहीं लगेगी भूलनो मत की पूरा सिस्टम अभी भी मेरे हाथ में है पाहर आते ही तुम सब को इसका रियाक्शन देखने को मिलेगा किंग भाई तोड़ी देर में मैं तुमसे जेल में मिलूँगा असली ब्रेकिंग नियूज में तुम्हें सुनाऊंगा तुझे तुम्हें अगर एक किंग इस तरह के गेम खेल सकता है तो सोचो ऐसे कितने किंग हमारे आसपास होंगे अगर हमें उन्हें खत्म करना है तो हमारे हाथों में पावर होनी ज़रूरी है उसके लिए हमें अपना किंग खुद बनना होगा नभी रामराग जाएगा नमस्टे भाइलों आसदाब भाइलों तो झाल झाल झाल